दोस्तों, Gardening with Neeru चैनल में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो ये जानिए कि नींबू का कौन सा पौधा गमले में उगाएं। वैसे तो नींबू का पौधा बीज और cutting से भी तैयार हो जाता है, पर उस पर फल दो तीन साल के बाद ही आएंगे और pot में ये पौधा अच्छे से फ्रूटिंग भी नहीं करता। मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ। ये देखिए, ये मैंने उगाया था बीज से और इस पर फल आना शुरू हुए थे तीन चार साल के बाद और पूरा साल ये ऐसे ही पौधा रहता है। बस छः आठ इससे ज़्यादा नींबू नहीं लगते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि नींबू का पौधा उगाने के छः महीने बाद ही नींबू आने लगे और सारा साल भर भर का नींबू आए, तो आप लोकल नर्सरी से नींबू का पौधा लाइए। एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि पौधा कागजी नींबू का हो और ग्राफ्टेड हो। और पौधा खरीदने से पहले ये भी ध्यान रखें कि उस पर दो तीन चार नींबू लगे होने चाहिए, ताकि ये पता चल जाए कि ये ग्राफ्टेड है। पौधा उगाने के लिए जो गमला या Grow बैग का चुनाव करें वो भी बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि पौधे पर ज़्यादा नींबू आए तो गमले का साइज़ चौबीस इंच से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर छोटा गमला होगा तो नींबू के पौधे की ग्रोथ अच्छे से नहीं होगी। क्योंकि जो ग्राफ्टेड पौधा होता है ये साइडों पर फैलता है, बुशी होता जाता है, इसकी टहनियाँ साइड पर जाती है, ऊंचाई कम होती है। तो इसको अपनी ग्रोथ के लिए सही साइज़ का गमला होना चाहिए। और एक बात का ख़ास ध्यान रखें कि गमले को छः आठ घंटे की धूप तो ज़रूर मिलनी चाहिए। गमले को ऐसी जगह रखें जहाँ इसको धूप मिलती हो। अगर नीचे आपके शहरों में नीचे जगह कम होती है तो अगर नीचे जगह नहीं है तो छत पर लगा सकते हैं। मैंने तीन पौधे लगाए हैं और तीनों terrace के ऊपर ही लगाए हैं और बहुत अच्छी फ्रूटिंग करते हैं। दो तो बहुत अच्छी करते हैं, एक जो मैंने आपको बताया है बीज से उगाया था उस पर कम लगते हैं। इसे उगाने के लिए सही पॉटिंग मिक्स तैयार करें। Sixty percent garden soil, twenty percent गोबर खाद और होममेड कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट डालें थर्टी परसेंट। मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए। अगर भुरभुरी नहीं है मिट्टी तो उसमें ट्वेंटी परसेंट रेत मिक्स कर सकते हैं। जब पौधा आपके घर में एडजस्ट हो जाए, यानी कि इसकी ग्रोथ होने लगे, नई पत्तियां आने लगे, तो आप इसे होममेड कंपोस्ट या गोबर खाद डालिए। नींबू के पौधे में आप केमिकल खाद मत डालिए, क्योंकि नींबू उगाने का फ़ायदा ही क्या है घर में, अगर उसमें भी हम केमिकल डालें, केमिकल खाद डालें, तो आप किचन वेस्ट, गार्डन वेस्ट से होममेड कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं। अगर नहीं पॉसिबल तो आप गोबर खाद डाल सकते हैं या वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं। इसमें जो छः महीने बाद नींबू आएंगे वो थोड़े कम आएंगे, दस, बारह, पंद्रह, बीस ऐसे ही आएंगे, लेकिन उसके बाद जो नेक्स्ट फ्रूटिंग होती है वो बहुत अच्छे से होती है। और पूरा साल नींबू पड़ते हैं और एक साइड पे फूल भी पड़ते रहते हैं, यानी कि पूरा साल ही फ्रूटिंग होती रहती है। और इतने ज़्यादा नींबू लगते हैं कि मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। गर्मियों में पानी इसे रेगुलरली देना है, लेकिन पानी इसमें ठहरना नहीं चाहिए। ड्रेनेज होल ज़रूर होना चाहिए pot में। और सर्दियों में ऊपर की मिट्टी चेक करके पानी देना है, मिट्टी सूखी हो तो तभी पानी देना है।